हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग स्वस्थ एंड मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम है मेजर क्रॉप्स। आइए देखते हैं इसी के साथ मेजर क्रॉप्स। सो बेसिकली इंडिया में हम कौन-कौन सी मेजर क्रॉप्स ग्रो करते हैं उसे हम पढ़ते हैं। A variety of food and non food crops, right. जो मेजर क्रॉप्स होते हैं उसको हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, food crops and non food crops. आइए देखते हैं Food Crops कौन सी होती हैं। बेसिकली Food Crops वो क्रॉप्स होती हैं जिसे हम कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, एंड नॉन फूड क्रॉप्स वो होती हैं जिनको हम खाते तो नहीं हैं बट पहनते हैं और इस्तेमाल करते हैं, राइट। अब आप कहोगे अरे सर हम नॉन फूड क्रॉप को पहनते हैं। हाँ भाई, कॉटन की शर्ट, राइट, और गनी बैग या सैक्स जिसमें हम शुगर या अदर ग्रेन्स को स्टोर करते हैं, राइट। आइए देखते हैं कि जो Food Crops होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। Food crops actually food crops दो तरीके, दो तरह के होते हैं। पहला होता है ग्रेन्स, ग्रेन्स, राइट। ग्रेन्स में जैसे हुआ व्हीट हुआ, राइस हुआ, बॉयल्ड राइस आप लोग हम सभी खाते हैं, व्हीट हुआ, राइस हुआ, मेज हुआ, मक्के दी रोटी, राइट, एंड मिलेट जो बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है, राइट। तो ये सारे ग्रेन्स हो गए। कुछ ऐसी क्रॉप्स भी होती हैं food crops, food crops other than grains, food crops other than grains. इसमें क्या क्या आता है? इसमें आता है हमारा टी हुआ, कॉफी हुआ, शुगर हुआ, sugar cane, basically sugar cane हुआ, राइट। और इसके साथ ही साथ horticulture and oil seeds, detail में बाद में पढ़ेंगे, अभी चलिए आगे बढ़ते हैं। सो बेसिकली इसको हमने देख लिया। Now will move to the next slide, and before that हम एक चीज देख लेते हैं। A variety of food and non food crops are grown in, in different parts of the country, हमारी, राइट, आप लोग समझ रहे हैं, depending upon the variation in soil, climate and cultivation practices. आप लोग अच्छे से जानते हैं कि, आ, हमारी कंट्री में कई तरह की सॉइल अवेलेबल है, and depending on the soil की फर्टिलिटी एंड क्लाइमेट, हमारी जो मेजर क्रॉप्स ग्रोन होती हैं उनकी वेराइटी, यानी अलग-अलग प्लेसेस पे अलग-अलग तरह की क्रॉप होती है, and, uh, due to owing to soil, climate and cultivation practices.
Now will move to the next slide. And जैसा कि हम लोगों ने पिछले स्लाइड में अभी पढ़ा था कि food crops and non food crops, food crops में हमने देखा कि पहला क्या होता है, ग्रेन्स, राइट। तो ग्रेन्स में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे राइस, राइस एंड राइस को हम लोग जानते हैं। आइए एक बार देखते हैं राइस के बारे में क्या क्या इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, एंड उसके बाद हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि इस पे कौन किस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, राइट। देखते हैं सबसे पहले the staple food crop of majority of the people in India. हमारी कंट्री में लोग राइस राइस खाने वाले लोग सबसे ज्यादा हैं, राइट। हमारी कंट्री की ये स्टेपल फूड क्रॉप है मेजोरिटी ऑफ द पीपल की। And our country is the second largest producer of rice. हमारी कंट्री में दुनिया में हम दूसरे नंबर पे हैं राइस प्रोड्यूस करने के मामले में। एंड आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि which country is the largest producer of rice in the world, right. चलिए नाउ थर्ड पॉइंट है rice is a kharif crop. हाँ दोस्तों, मुझे याद आया कि अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको खरीफ की क्रॉप में कौन कौन सी क्रॉप्स, खरीफ सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करी जाती है, या अगर आप जानना चाहते हैं कि खरीफ की क्रॉप किन किन स्टेट्स में ग्रो करी जाती है, तो जो मेरा पिछला वीडियो है वो इस टॉपिक पे है Cropping Pattern, उसको आप लोग जरूर देखिए। फॉर एग्जांपल अगर हमें हमें ये, ये याद करना है कि खरीफ क्रॉप में, खरीफ सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करी जाती है, तो उसका एक बहुत ही मजेदार तरीका है, उसको हम लोग बोल सकते हैं पीएम जो सोया कॉट पर बाजू में तुम ग्राउंडनट खाओ। अब इस लाइन में इस लाइन में सारी की सारी खरीफ की सीजन में ग्रो होने वाली क्रॉप्स कवर हो गई, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, राइट। तो वो वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा, राइट। चलिए अगला हम देखते हैं। So it is a kharif, rice is a kharif crop. दोस्तों जैसे कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था K for kharif and K for कीचड़। कीचड़ कब होगा? जब मॉनसून आएगा, यानी बारिश होगी, राइट। तो अब क्या करा, जो राइस है वो खरीफ क्रॉप है। अब खरीफ क्रॉप की सोइंग कब से शुरू होती है? जून और जुलाई में। आप लोग अच्छे से जानते हैं जून और जुलाई में बहुत ज्यादा गर्मी होती है, राइट, और बहुत ज्यादा बारिश भी होती है। अब बहुत ज्यादा गर्मी है तो क्या हो गया, बहुत ज्यादा गर्मी की वजह से क्या हो गया, हाई टेम्परेचर, यानी राइस की क्रॉप को हाई टेम्परेचर चाहिए। और जब बहुत ज्यादा बारिश हो गई उसके बाद फिर सन आ गया, धूप हो गई, तो क्या हो गया, हाई ह्यूमिडिटी हो जाएगी। लर्न करने की, रटने की बिल्कुल भी कोई जरूरत नहीं है, राइट। तो इसको हम इजीली लर्न कर सकते हैं, high temperature and high humidity. और आप लोग जानते हैं कि समर सीजन में टेम्परेचर, ये तो बोल रहा है कि अबव 25, लेकिन आप लोग जानते हैं कि समर सीजन में टेम्परेचर हमारी कंट्री में थर्टी के ऊपर ही रहता है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, ठीक है, कि जो राबी की क्रॉप होती है यानी हमारा जो ये राइस है इसको हाई टेम्परेचर यानी 25 डिग्री के अबव ही होना चाहिए, इजीली याद की जा सकती है। और क्या बोला इसने, high temperature and high humidity. तो high temperature and high humidity का लॉजिक आप लोगों को समझ में ही आ गया, राइट, क्योंकि बहुत ज्यादा धूप होती है तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर हो गया, उसके बाद बारिश हो गई, फिर बहुत ज्यादा धूप हो गई तो हाई ह्यूमिडिटी भी हो गई। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए, एंड इसमें एक चीज और लिखा हुआ कि with annual rainfall above 100 centimetre, rice एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, राइस को ग्रो करने के लिए बहुत ज्यादा वाटर की जरूरत पड़ती है। राइस के अलावा केवल एक ही क्रॉप है जिसको बहुत ज्यादा वाटर की जरूरत पड़ती है, हालांकि वो नेक्स्ट टॉपिक्स में है, लेकिन थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, वो है रबर, राइट। केवल रबर को ही राइस से ज्यादा वाटर की जरूरत पड़ती है, बाकी सारी क्रॉप्स को राइस से कम ज्यादा, राइस से कम ही जरूरत पड़ती है एनुअल रेनफॉल की। चलिए, फोर्थ है हमारा rice is grown in the plains of north and north eastern India. ध्यान दीजिए, प्लेन्स ऑफ, ये हो गया हमारा नॉर्थ ईस्टर्न आसाम हो गया, ये हमारा हो गया वेस्ट बंगाल, ये हमारा ईस्टर्न यूपी हो गया, ये बिहार हो गया, उसके बाद इसके बिहार के नीचे झारखंड है ये, राइट। उसके बाद अपना ये हो गया उड़ीसा हो गया, उड़ीसा के बाद ये अपना छत्तीसगढ़ भी है, यहाँ पे छत्तीसगढ़ भी है, उसके बाद ये अपना, ये अपना तमिलनाडु हो गया, है ना, राइट, ये सारे एरिया हैं। और ये, ये अपना केरला हो गया, ये कर्नाटका का, कर्नाटका का एरिया हो गया, ये गोवा हो गया। So these are the major rice producing areas. और हम एक चीज और देखते हैं अच्छे से, इसको हम अच्छे से देखिए, राइस, राइस किन किन एरियाज में, मींस राइस प्रोड्यूसिंग एरिया कौन कौन से हमारी कंट्री में, तो केवल थ्री कीवर्ड याद करना है आपको। यहां पे हम लोग राइस कहां कहां ग्रो किया जाता है इसको समझने के लिए हम दो प्रोफेशनल्स की हेल्प लेंगे। ये दो प्रोफेशनल्स होंगे डॉक्टर एंड सीए। जी हाँ, डॉक्टर एंड सीए। कैसे, आइए देखते हैं। देखिए, सो राइस कहां कहां ग्रो होता है, किन किन एरियाज में, इसे हम समझते हैं। देखिए, एक तो हो गया हमारा in plains of north and north eastern India, दूसरा है कोस्टल एरियाज, ये हो गया हमारा सीए, एंड डेल्टिक रीजन्स, यानी डेल्टिक रीजन्स मीन्स हो गया डॉक्टर साहब एंड सीए यानी कोस्टल एरिया। तो डॉक्टर साहब एंड सीए दोनों प्लेन, प्लेन क्लॉथ में, ऐसे आप ये ट्रिक बना सकते हैं कि डॉक्टर साहब एंड सीए जो चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं, लेकिन हम चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं रखेंगे इसको, सीए मीन्स कोस्टल एरिया हो गया और डीआर मीन्स डेल्टिक रीजन हो गया, राइट। और प्लेन्स कौन कौन सा हो गया, north and north east rice growing area में हमारा हो गया, राइट। दोस्तों अगर आपको आ, मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है, please subscribe the channel. Next हम लोग करने वाले हैं, और एक चीज हम लोग और देख सकते हैं, जो deltaic region majorly five deltaic region है हमारी कंट्री में, उसे हम लोग देख लेते हैं। एक तो ये वेस्ट बंगाल में है हमारा, वेस्ट बंगाल में है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा। दूसरा हमारा आता है ये महानदी का डेल्टा, ये उड़ीसा में हो गया। उसके बाद यहाँ पे गोदावरी रिवर का डेल्टा है, गोदावरी रिवर डेल्टा बनाती है गोदावरी। उसके बाद हो गया हमारा कृष्णा, कृष्णा रिवर का डेल्टा यहाँ पे होता है, और कावेरी रिवर का डेल्टा ये यहाँ पे होता है। तो ये भी आप, आप लोग जानते हैं कि रिवर्स अपने साथ बहुत ही वैल्यूएबल एंड फर्टाइल सिल्ट लेके आती हैं, जो कि राइस प्रोडक्शन में हेल्प करता है, क्योंकि जो रिवर्स अपने साथ सिल्ट लाती हैं वो बहुत ही हाईली फर्टाइल सॉइल होती है। चलिए अगला हम देखते हैं कि जिन जिन एरियाज में जहां पे वाटर की अवेलेबिलिटी है वहां पे तो ठीक है, जिन एरियाज में वाट मतलब बहुत ज्यादा रेन नहीं होती वहां पे हम कैसे राइस ग्रो करते हैं, आइए देखते हैं। So development of dense network of canals, dense network of canals and tube wells have made it possible to grow rice in areas of less rainfall such as Punjab, Haryana, western Uttar Pradesh and parts of Rajasthan. दोस्तों इसे हम देखते हैं, जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था, ग्रीन रेवोल्यूशन में सबसे ज्यादा फायदा पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को ही हुआ था। यहाँ पे इरिगेशन की अच्छी फैसिलिटीज भी डेवलप की गई थी, तो उसका फायदा पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को मिल रहा है। और जहां तक राजस्थान की बात है, देखिए राजस्थान का एक बहुत छोटा सा हिस्सा, ये देखिए गुजरात से लगा हुआ है, राजस्थान का बहुत छोटा सा हिस्सा, यहाँ पे राइस ग्रो किया जाता है, बट ये मेजर प्रोड्यूसर नहीं है, माइनर है। ये जो लाइट ग्रीन कलर में है ये एरिया, ये माइनर प्रोड्यूसर है राइस के, आप लोग देख सकते हैं ये माइनर प्रोड्यूसर्स हैं राइस के। ये देखिए राइस के माइनर प्रोड्यूसर है, और जो डार्क ग्रीन है, these are the major rice producing areas in our country.
नाउ एक चीज आप लोग और ध्यान दीजिए, जो राइस, ये देखो यहाँ पे ट्रांसप्लांट किया गया है राइस, राइस को बेसिकली जो पैडी का प्लांट है, राइस का प्लांट है, इसको ट्रांसप्लांट करने से पहले ये देखो इसको, इसको जर्मिनेट किया जाता है in the form of seedlings. ये सीडलिंग्स पहले पैडी की, पैडी का जो सीड होता है उसको ऐसे स्कैटर कर दिया जाता है फील्ड में और वो राइस की सीडलिंग बन जाती है। फिर हम उसको ट्रांसप्लांट करते हैं, देखिए यहाँ पे उसे अपरूट करते हैं, फिर यहाँ ट्रांसप्लांट करते हैं। उसके बाद, उसके बाद देखिए ये राइस की क्रॉप यहाँ पे राइपन हो गई है, राइस की क्रॉप देखिए यहाँ पे राइपन हो गई है। एंड ये राइस तो आप लोग जानते ही हैं, right, it is part of, part of our lunch, right. And breakfast में भी साउथ इंडिया में इडली एंड डोसा लोग यूज करते हैं। Now we will move to the next slide and which talks about another grain which is wheat. Wheat हमने देखा कि राइस जो है मेजोरिटी ऑफ इंडियंस की स्टेपल क्रॉप है, वीट सेकेंड नंबर पे आता है। देखते हैं पहला पॉइंट क्या है। और एक चीज हम लोग और डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो क्रॉप्स हैं, चाहे राइस हुआ, चाहे वीट हुआ, चाहे मिलेट हुआ, चाहे ज्वार, मिलेट में बेसिकली ज्वार बाजरा है, रागी आ गया, राइट। ये जो जितनी भी ये ग्रेन्स हैं, हम आज लोग ग्रेन्स पढ़ने, पढ़ रहे हैं, तो ग्रेन्स में क्या क्वेश्चन बन सकता है कि what are the climatic conditions required for, कोई भी क्रॉप हो सकती है उसका नाम ले लेगा, क्लाइमेटिक कंडीशंस हो सकता है, मेजर प्रोड्यूसिंग एरियाज हो सकता है, किस तरह की सॉइल में वो प्रोड्यूस होता है, और ये भी पूछा जा सकता है कि किस किस तरह का न्यूट्रिशन उस पर्टिकुलर क्रॉप से या ग्रेन से मिलता है। तो ये मेन क्वेश्चंस होंगे, सारे के सारे हम इसमें कवर करेंगे, राइट। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग थोड़ा सा अगर देखें, अभी जैसे हम लोगों ने राइस पढ़ा, तो राइस में हम लोगों ने क्या-क्या कवर किया, एक बार हल्का सा देखते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। देखिए राइस में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा, राइस में मेनली हम लोगों ने क्या पढ़ा, पहले हमने इंट्रोडक्शन में देखा कि राइस एक, अ, स्टेपल Food Crop है मेजोरिटी ऑफ इंडियंस की। दूसरा हम लोगों ने देखा कि हमारी कंट्री का कौन सा प्लेस है वर्ल्ड लेवल पे। दू-, उसके बाद हम लोगों ने देखा कि ये भी पूछा जा सकता है कि कोई पर्टिकुलर क्रॉप एग्जाम में जैसे दे दिया कि, कि मेज राबी क्रॉप है या खारीफ क्रॉप है, इसी तरीके से कोई भी क्रॉप दे सकती, तो किस सीजन में वो पर्टिकुलर क्रॉप ग्रो होती है ये भी पूछा जा सकता है, और किस तरह का किन किन एरियाज में होता है, तो राइस में हम लोगों ने ये एरियाज देखे, और किन किन स्टेट्स में राइस ज़्यादा ग्रो होता है, और किस तरह का क्लाइमेट या टेम्परेचर चाहिए होता है। तो यही मोटे मोटे क्वेश्चंस बनेंगे, तो हम सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे, राइट। चलिए हम लोग वीट पढ़ रहे हैं, तो वीट में हम लोगों ने क्या देखा कि wheat is the second, second most important cereal crop, right. अब राइस और वीट, हम लोगों ने राइस में क्या देखा, राइस जो है नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट में ग्रो किया जाता है, और जो ईस्ट, ईस्टर्न कोस्ट है, जैसे हमने देखा कि वेस्ट बंगाल लिया था, हालांकि राइस का नहीं लेकिन देख लेते हैं। देखिए जैसे राइस में क्या था हमारा, आसाम था, वेस्ट बंगाल था, उसके बाद हमारा उड़ीसा था, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उसके बाद हम लोग देखा आंध्र प्रदेश, उसके बाद तेलंगाना था, तमिलनाडु के कुछ एरियाज थे, उसके बाद गोवा था, है ना। अब हम लोग वीट में देखेंगे तो वीट का कॉन्सेंट्रेशन आप लोग खुद देख सकते हैं। वीट कहाँ होता है? Wheat mainly north and north west. Rice किधर हो रहा था? नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट में हो रहा था, राइट। वीट का क्या है? नॉर्थ, देखिए mainly two region, north and ये, ये दो, north, north and north west. अभी हम लोग पढ़ेंगे कौन कौन से मेजर एरियाज हैं, राइट। एक बार देख ही लेते हैं। अगर ये लोग हम लोग पांचवा पॉइंट देखें, there are two important wheat growing zones. और ये कौन कौन से two important wheat growing zones हैं? गंगा सतलुज प्लेन, यानी गंगा रिवर और सतलुज रिवर जिन प्लेन एरिया से होकर गुजरती हैं वहां पे वीट की कल्टीवेशन हो, होती है। जैसे कि सतलुज हिमाचल प्रदेश और पंजाब से होकर गुजरती है, तो गंगा सतलुज प्लेन हो गया। तो देखिए सतलुज रिवर का एरिया ये हो गया और गंगा रिवर का ये हो गया, तो गंगा सतलुज प्लेन हो गया। और दूसरा कौन सा है? Black soil region of Deccan. ये देखिए ये डेक्कन का ब्लैक सॉइल रीजन हो गया। और इसे हम समझते हैं, इसको देखिए आप लोग याद कर सकते हैं, गंगा सतलुज मतलब आपको गंगा सतलुज प्लेन ये कहां है? नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। सतलुज का नॉर्थ वेस्ट हो गया, नॉर्थ वेस्ट हो गया, Ganga Sutlej plain north west हो गया, ब्लैक सॉइल डेक्कन, ये दो एरियाज हैं जहां पे हम वीट ग्रो करते हैं। ये ज्योग्राफिकल एरिया हो गया, हम लोग स्टेट्स के नाम भी अभी देखेंगे। अब जैसे हम लोगों ने देखा कि राबी क्रॉप, अब राबी सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं, बहुत ही आसान है। राबी सीजन में क्रॉप ग्रो करने की इसकी भी अपनी ट्रिक होती है। जैसे राबी सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं, इसमें है हमारा, इसकी ट्रिक ये है, must eat grape as bar. इसमें सारा, इसमें सारा राबी क्रॉप आ गया। मस्ट मीन्स मस्टर हो गया, ईट मतलब वीट हो गया, must eat, must eat grape, G R A gram हो गया, पीई से पीज हो गया, एज बार बार्ले हो गया। तो इसी तरह की इंटरेस्टिंग ट्रिक्स दी, दी, दी हुई हैं, जो Cropping Pattern वाली वीडियो है उसको आप लोग जरूर देखें, आपको बहुत फायदा होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा, it is the main food crop in north and north west part of the country. Rice में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? North and north east, right. अब वीट कहां पे मेन क्रॉप है? नॉर्थ एंड वेस्ट, इसको आप लोग याद रखिए। राइस और वीट में दोनों फर्क है, यही फर्क है। अगर एक चीज और हम लोग कर सकते हैं, अगर wheat growing area and rice growing area का मैप दोनों हम आमने सामने रख करके पढ़ने की कंपेयर करें तो बहुत ईजी हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको, हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे, हम लोगों ने क्या डिस्कस किया, एक बार फिर से रिकैप करने के लिए सो that आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। देखिए वीट ग्रोइंग एरिया कौन कौन सा है, ये देखिए गंगा सतलुज प्लेन और Black, black soil region of Deccan, right. तो ये दो एरिया हो गए, बेसिकली एक सेंटर में हो गया, एक, एक नॉर्थ, नॉर्थ के एक सेंटर में हो गया और एक क्या हो गया, नॉर्थ वेस्ट हो गया, ये हो गया। राइस का हम लोगों ने कैसे देखा था, समझिए जरा, राइस का हम लोगों ने क्या देखा था, ईस्टर्न पार्ट ऑफ यूपी देखा था, बिहार देखा था, आसाम, आसाम में ग्रो होता है, उसके बाद हमारा ये वेस्ट बंगाल हो गया, है ना। उसके बाद हम लोगों ने झारखंड भी देखा था, उड़ीसा भी हम लोग देखा था, उड़ीसा के साथ साथ ही अपना छत्तीसगढ़ भी हम लोगों ने देखा था, उसके बाद ये अपना आंध्र प्रदेश भी देखा था, तमिलनाडु का भी एरिया देखा था, देखा था, और आंध्र प्रदेश देखो ये अपना कौन सा है, तेलंगाना, है ना, तेलंगाना के भी कुछ एरिया। तो बेसिकली राइस का कॉन्सेंट्रेशन अगर इंडिया का मैप आपके सामने हो तो आप देखेंगे आपके राइट हैंड साइड पे, देखिए आपके राइट हैंड साइड पे अगर इंडिया के मैप के सामने अगर आप ऐसे सामने खड़े हो जाएं तो देखेंगे राइट हैंड साइड पे राइस ग्रोइंग एरिया कॉन्सेंट्रेटेड है। हालांकि कुछ एरियाज इधर भी हैं, है ना, ये एरियाज हम लोगों ने पढ़े थे, लेकिन मेजरली वो राइट हैंड साइड पे कॉन्सेंट्रेटेड है। और वीट का आपने लोगों ने देख लिया, सेंट्रल एंड नॉर्थ वेस्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। This rabi crop requires a cool, note करिए, पूछा जाता है what type of, what type of climatic condition, एक बार देख लेते हैं। वीट को कैसा सीजन चाहिए, अ कूल ग्रोइंग सीजन, समझते हैं इसे। ये राबी क्रॉप है, हम लोगों ने पढ़ा था आर से रॉबी, सॉरी आर से राबी और आर से रजाई, रजाई मींस विंटर, विंटर क्रॉप है। और ये इसकी, इसकी सोइंग कब की जाती है, हम लोग जानते हैं इसकी सोइंग कब होती है, अक्टूबर नवंबर में होती है, राइट। तो अ कूल ग्रोइंग सीजन, अक्टूबर नवंबर से सर्दियां शुरू होने लगती हैं, उस समय में इसकी बुआई होती है यानी सोइंग होती है। तो इसको ग्रो करने के लिए कूल ग्रोइंग सीजन चाहिए। और इसकी हार्वेस्टिंग कब होती है, अप्रैल मई में होती है, अप्रैल मई जून में होती है, अप्रैल मई बेसिक, जून नहीं, अप्रैल मई में होता है। अप्रैल में क्या हो, अप्रैल मई में क्या होता है, हम लोग फैन चलाना शुरू कर देते हैं नॉर्थ इंडिया में, गर्मियां आ जाती हैं, तो क्या हुआ, हार्वेस्टिंग के लिए कैसा सीजन चाहिए, अब bright sunshine at time of ripening. Clear हो गया, रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Wheat requires 50 to 75 centimetre of annual rainfall. इसको राइस से कम, वीट को राइस से कम एनुअल रेनफॉल की जरूरत पड़ती है। और ये जरा इस नोट करने वाली बात है, evenly distributed over the growing season, यानी जब वीट की क्रॉप ग्रो हो रही है तो ऐसा नहीं कि एक, एक ही बार बहुत ज्यादा राइस हो जाए। अगर एक ही बार, एक बार ही बहुत ज्यादा बारिश हो जाती है तो ये हो जाता है, बारिश हो जाए और हवा चल जाए तो क्या होता है, वीट की क्रॉप खराब हो जाती है, राइट। तो इसे थोड़ी थोड़ी बारिश पूरे ग्रोइंग सीजन में इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड चाहिए, बहुत ज्यादा बारिश हो जाएगी वो भी फसल खराब हो जाती है फिर, राइट। अब हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट हमारा क्या है, सिक्स्थ पॉइंट है हमारा, the major, major wheat producing states कौन कौन से हैं। इसको लर्न करने के लिए बहुत ही आसान है। मेजर वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं हमारे पंजाब, हरियाणा एंड बीमारू स्टेट्स। आइए देखते हैं इसे कैसे लर्न करना है। पंजाब हरियाणा तो आप लोगों को पता ही है। अगर पूछा जाता है कि वन मार्कर में आ सकता है name two major wheat producing states, तो पंजाब और हरियाणा हो गया। उसके बाद बीमारू, बीमारू में कौन कौन से हम लोग देख लेते हैं एक बार। बीमारू देखते हैं, बीमारू, B I M A R U, B I से बिहार हो गया, एम ए से मध्य प्रदेश हो गया, आर से राजस्थान हो गया, यू से यूपी हो गया। तो देखिए पंजाब हरियाणा हम लीडिंग प्रोड्यूसर हैं वीट के। उसके बाद बी आई से देखो ये अपना बिहार हो गया, एम ए से मध्य प्रदेश हो गया, एमपी के गेहूं बहुत मशहूर हैं, एंड आर से अपना राजस्थान हो गया, यू से उत्तर प्रदेश हो गया, राइट। और आप लोग देख सकते हैं कि ये जो वीट की क्रॉप, अभी ये देखिए अभी राइपन नहीं हो रही, मतलब ये क्या बोलेंगे, राइप होने के बाद ऐसे दिखती है, राइट। यहाँ पे अभी प्रोसेस में है, राइपनिंग की तरफ बढ़ रही है, राइट। और ये देखिए वीट आप लोग पहचानते ही हैं, जो हम लोगों ने पढ़ा था जूट, देखिए जूट के सैक्स बहुत ज़्यादा, गनी बैग जिसे बोलते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्रॉप्स को स्टोर करने के लिए। और मेजर वीट प्रोड्यूसिंग एरिया हम लोगों ने पढ़ी लिया। और जो माइनर एरियाज हैं, अब देखिए जहाँ पे ये देखिए हम लोगों ने पढ़ा था, ये देखिए यूपी, ईस्टर्न यूपी है और ये बिहार है। ये यहाँ पे हम लोगों ने देखा था राइस में, मेजर राइस प्रोड्यूसिंग एरिया में थे ये, राइट। यहाँ पे माइनर है। और यहाँ पे देखिए गुजरात का कुछ एरिया है, राजस्थान का कुछ एरिया है, यहाँ पे महाराष्ट्र का कुछ एरिया जहाँ पे हम वीट माइनर बहुत मतलब ग्रो होती है बट बहुत कम, राइट। चलिए अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पे हम आ गए हैं and it talks about another grain. हम लोगों ने वीट पढ़ लिया, हम लोगों ने राइस पढ़ लिया, अब हम मेज के बारे में पढ़ेंगे। मेज आ, हमेशा एक तरह की ही चपाती नहीं खानी चाहिए, हमें बदलते रहना चाहिए। कभी वीट की चपाती खा लिया, और सर्दियों के सीज़न में तो हम आ, मेज़ का फ्लावर यूज़ करते हैं, मक्के दी रोटी फेमस है, आप लोग जानते ही हैं, है ना। एंड उसके बाद इस इस भुट्टे से तो हम सारे परिचित हैं, बारिश के सीज़न में खूब फ़ायदा उठाते हैं इसका और खूब एंजॉय करते हैं, है ना। आइए देखते हैं मेज़, और इस पे भी उसी तरह का किस तरह का क्वेश्चन बनेगा हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो परेशान नहीं होना है। पहला क्या है, पहला पॉइंट मेज में क्या है, it is a crop which is used both as food and fodder. यानी ये हम इंसानों के काम में तो आती ही आती है, ये एनिमल्स के भी काम में आती है। जो इसका स्टॉक होता है या जो इसकी लीव्स होती हैं जानवरों को चारे के काम में आती हैं। अब अगेन मेज कब ग्रो होता है, मेज राबी में भी होता है और खरीफ के सीजन में भी होता है। आइए देखते हैं खरीफ के, it is a kharif crop which requires temperature, kharif हो गया यानी बारिश की सीजन वाला, टेम्परेचर बिटवीन 21 टू 27। वीट में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वीट में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, क्या टेम्परेचर चाहिए, उसी, उसी रेंज में ये भी टेम्प-, वीट में हम लोगों ने बेसिकली टेम्परेचर एग्जैक्टली नहीं दिया था। वीट में लिखा था कि कूल ग्रोइंग सीजन चाहिए और ब्राइट सनशाइन चाहिए at the time of ripening, है ना। तो ये हो गया अपना मेज का। And grows well in old alluvial soil, पहले वाले चैप्टर में आपको याद हो गया, आप लोगों ने ओल्ड अलूवियल सॉइल दो तरह की होती है, आप लोगों ने पढ़ा था। ओल्ड अलूवियल सॉइल को हम लोग क्या बोलते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि ओल्ड अलूवियल सॉइल को हम क्या बोलते हैं। चलिए अगला point, in some states like Bihar maize is grown even in rabi season. तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सी ऐसी क्रॉप है जो राबी एंड खरीफ सीजन दोनों में ग्रो की जाती है, राइट। तो ये अपना मेज ही है। अगला हम देखते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इस पे क्वेश्चन बन सकता है कि जो मेज का जो प्रोडक्शन है दिनों दिन बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है। देखिए यूज ऑफ मॉडर्न इनपुट्स जैसे H Y V seeds, fertilizers and irrigation have contributed to the increasing production of maize, क्योंकि ये फूड और फॉडर दोनों के काम में आता है, राइट। चलिए अब हम देखते हैं कि मेजर मेज प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हमारे कौन-कौन से हैं। इसको भी लर्न करने की एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है और इसको हम लोग देखते हैं कि क्या ट्रिक है हमारा। देखिए इसको हम देखते हैं, ये है हमारा, थोड़ा सा फनी सा है but it will help us. इसको हम लोग ऐसे पढ़ेंगे, करमैड UP Bihar, UP Bihar and Telangana को। ये ट्रिक है मेजर मेज ग्रोइंग स्टेट्स को लर्न करने का। क्या है, कर मैड यानी पागल कर दे यूपी बिहार एंड तेलंगाना को। बट दोस्तों जहां पे यहाँ पे मैंने हाइफन यूज किया है, अगर मैं एंड, एंड मैं वहीं पे यूज करूंगा ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो, एंड मैं वहीं पे यूज करूंगा जहां पे आंध्र प्रदेश होगा। अगर जहां पे एंड का कोई मतलब नहीं होगा वहां पे मैं हाइफन यूज करूंगा सो that आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना हो। चलिए तो एक चीज और, अब हम लोगों ने लिखा कर मैड, तो कर के पास वन लिखिए और मैड के पास टू लिखिए, क्योंकि ये लीडिंग प्रोड्यूसर्स हैं मेज के। आप लोग प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो मेजर मेज प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हमारे कौन से कौन कौन से हो गए, कर मैड, यूपी बिहार, तेलंगाना को। इस तरीके से हम इसे लर्न कर सकते हैं, राइट। चलिए हम अब अगला देखते हैं।
आप लोग ये आ, ये देखिए, जब मेज का प्लांट ऐसा होता है, आप ध्यान दे दीजिए। कभी कभी क्या होता है ना कि वो पर्टिकुलर प्लांट की पिक्चर आपके क्वेश्चन पेपर में छपी होगी और पूछेंगे ये कौन सी क्रॉप है, तो मेज जब प्लांट होता है तो ऐसे होता है। उसके बाद देखिए फ्लावरिंग, ये फ्लावरिंग हो रही है, जब फ्लावरिंग होती है तो इस तरीके से मेज होता है। उसके बाद ये देखिए राइपन हो रही है, ये देखिए इसकी बालें हैं भुट्टा के। एंड ये देखिए ये after crop is you know ripening, ये जूट के सैक में भरी हुई है ये भुट्टा, राइट। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा मेज के बाद आता है हमारा पल्सेस, राइट। पल्सेस हमारे डाइट का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, ठीक है, पल्सेस। एंड uh, इसमें भी वही इसी तरह से कि किस तरह का क्लाइमेट चाहिए होता है, कौन सी पल्स राबी की है, कौन सी कौन सी पल्सेस राबी सीजन में ग्रो होती हैं, कौन सी खरीफ सीजन में ग्रो होती हैं, किस तरह का सॉयल चाहिए, लीडिंग प्रोड्यूसर स्टेट्स कौन कौन से, आइए देखते हैं फटाफट सारे चीज़। सो, पहला पॉइंट इसमें क्या है पल्सेस में, पल्सेस हमारा पहला पॉइंट है India is the largest producer as well as the consumer, right. क्योंकि एक्चुअली है क्या कि हमारी जो कंट्री है इसमें लगभग 40% लोग तो वेजिटेरियन है, हमारी टोटल पॉपुलेशन का 40% लोग वेजिटेरियन है, यानी वो एग और मीट नहीं खाते हैं। तो इतनी बड़ी पॉपुलेशन को प्रोटीन तो चाहिए, बैलेंस डाइट में प्रोटीन तो चाहिए, तो प्रोटीन कहाँ से आएगा? जाहिर सी बात है पल्सेस से आएगा। इसीलिए हम लोग लीडिंग प्रोड्यूसर भी हैं और फिर भी हमें दालें इंपोर्ट करनी पड़ती हैं। आप लोग इंटरनेट पे जाके पढ़ सकते हैं, लार्जेस्ट लार्जेस्ट प्रोड्यूसर होने के बावजूद भी हमें पल्सेस इंपोर्ट करनी होती हैं। आइए देखते हैं आगे, चले आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट हम लोग देख सकते हैं, these are the major source of protein in a vegetarian diet. समझ चुके हैं आप लोग। Major pulses that are grown in India are, इसके भी एक मजेदार ट्रिक है कि अगर पल्सेस का नाम आपको याद करना है, सारी की सारी तो नहीं, बट जो एनसीईआरटी में दी है उसको अगर हमें लर्न करना हो तो एक बहुत अच्छी ट्रिक है, और वो ट्रिक ये है, वो ट्रिक वो ट्रिक है, आप लोग ध्यान से देखें प्लीज। मां तुम grape, G R A P E, मां तुम ग्रेप खाओ। अगर आप ये लर्न कर लो, मां तुम ग्रेप खाओ, इसमें सारी पल्सेस आ गई बेसिकली जो एनसीईआरटी में दी हुई हैं। आइए देखते हैं इसमें जो अननेसेसरी पहले इसको कट कर देते ताकि कंफ्यूजन हो, खाओ हटा दो। माँ, माँ तुम ग्रेप खाओ, खाओ तो हमने हटा दिया। माँ मीन्स क्या हो गया हमारा? माँ मीन्स हो गया मसूर, टी मीन्स हो गया तुर, यू से उड़द, एम से मूंग, जी आर ए से हो गया ग्राम और पी ई से हो गया पीस। माँ तुम ग्रेप खाओ। इसे आप सारी दालें आपको याद हो गई। आइए देखते हैं इसको किस तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए होता है। Pulses need less moisture and survive even in dry condition, इसको जरूर याद रखिए आप लोग, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, बीइंग लेग्यूमिनस क्रॉप्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेग्यूमिनस, जो लेग्यूमिनस क्रॉप होती हैं वो क्या करती हैं, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती हैं, यानी वो एटमॉर्फ एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन सक कर लेती हैं और वो सॉइल में देखिए जो नोड्यूल्स होते हैं, ये देखिए जो नोड्यूल्स होते हैं इनकी रूट में, ये सॉइल में नाइट्रोजन फिक्सेशन करके सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देते हैं। इसीलिए ऐसी क्रॉप जो ज़्यादा फर्टिलिटी की डिमांड करती है उससे पहले इन लेग्यूम क्रॉप्स को ग्रो किया जाता है। लेग्यूम क्रॉप्स एक अरहर, अरहर जिसे तुर भी बोलते हैं, वो लेग्यूम क्रॉप नहीं है। इसके अलावा जितनी भी दालें होती हैं सारी लेग्यूम क्रॉप होती हैं, यानी वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करके हमारी सॉइल को फर्टाइल करती हैं। चलिए अगला पॉइंट हम देखते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, बेसिकली इसी को एक बार देख लेते हैं। Being leguminous crop, all these crops except arhar, tur जिसे बोलते हैं, help in restoring soil fertility by, कैसे, इसे याद रखिए आप लोग, fixing nitrogen from the air, जैसे मैं हम लोगों ने देखा इन नोड्यूल्स के हेल्प से। Six point, therefore these are mostly grown in rotation with the other crops, right. Nitrogen fixation करके सॉइल को फर्टाइल बना दिया, उसके बाद जिस जिस क्रॉप को ज्यादा फर्टिलिटी की रिक्वायरमेंट है इन क्रॉप्स के बाद उनको हम रोटेशन में ग्रो कर सकते हैं। चलिए अब हम समझते हैं हमारा अगला कि भाई किन किन स्टेट्स में बहुत ज्यादा पल्सेस ग्रो होती हैं। तो ये देखिए, major pulse producing states in India are, ये इनको इसको भी लर्न करने की एक बहुत अच्छी ट्रिक है। आइए देखते हैं ये ट्रिक क्या है। मैड राजा मौत कर गया, यानी पागल राजा चला गया, मर गया। आइए देखते हैं कैसे मैड राजा मौत कर गया, कैसे देखते हैं। मैड, इसको लिख ही रहते हैं, लिखते हैं, देखिए कैसे लर्न करेंगे। कैपिटल में लिखेंगे मैड राजा मौत कर गया, यानी पागल राजा मर गया, राइट। अब गया को हम काट देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। अब मैड राजा, क्योंकि लीडिंग प्रोड्यूसर पूछ सकता है, वही ट्रिक हम लोग फिर अपनाएंगे। यहां पे नंबर वन लिखिए, और यहाँ पे नंबर टू लिखिए, क्योंकि मैड मीन्स हो गया मध्य प्रदेश, ये राजा मीन्स राजस्थान हो गया, ये देखिए आप लोग मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, है ना। ये अपना क्या हो गया महाराष्ट्र, और मौत एम ए से महाराष्ट्र हो गया, यू यू टी उत्तर प्रदेश हो गया, और उसके बाद कर कर्नाटका हो गया। सो बेसिकली कौन कौन से लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ पल्सेज हैं, आप इसे याद रखिए सिंपल, मैड राजा मौत कर गया, राइट। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि ये ट्रिक्स हेल्पफुल हैं, आई होप हेल्पफुल होंगी। चलिए अगला देखते हैं, और अगला बढ़ने से पहले, अगली स्लाइड पे जाने से पहले हम लोग देख लेते हैं। ये देखिए, ये अरहर है, रायपन हो रही है जिसे हम तुर भी बोलते हैं। ये अपना उड़द और मूंग है, ये पी है, ग्रीन पी है, ये ड्राइड पी है जो ब्राउन कलर की दिख रही है, और ये ग्राम है। आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे, लेकिन मैंने सोचा कि एक बार थोड़ा विजुअल से हम लोग ज़्यादा ग्रैस्प करते हैं, इसलिए मैंने कहा कि थोड़ा सा आप लोगों से साथ इसको देखा जाए। चलिए अगला टॉपिक है हमारा, अगली स्लाइड में हम लोग पढ़ने वाले हैं मिलेट्स की। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, खूब आता है, तो आप लोगों ने इसे ध्यान दीजिए। मिलेट्स वाले को हम लोग खूब ध्यान से पढ़ते हैं अच्छे से। तो मिलेट को पढ़ते हैं हम लोग, यहाँ कर लेते हैं इसको मिलेट। आइए देखते हैं मिलेट। दोस्तों मिलेट, मिलेट्स तीन होते हैं मेनली तीन। अब मिलेट्स में कौन कौन से ग्रेन्स आते हैं इसको याद करने की एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है, आइए हम लोग इसको यहाँ पे देख लेते हैं। वो ट्रिक है जोवार, जोवार बाजरा, बाजरा, बाजरा जी। देखिए इस ट्रिक से हम लोग याद कर सकते हैं मिलेट्स कौन कौन, कुछ कुछ हमारे कुछ साथियों को प्रॉब्लम हो सकती है यार मिलेट्स में कौन कौन सी क्रॉप आते हैं, भूल जाते हैं, तो इस आज के बाद आप लोग कभी नहीं भूलोगे। ज्वार बाजरा जी, इनको थोड़ा सा रेस्पेक्ट दे देते हैं ज्वार और बाजरा जी को। आइए देखते हैं। वार, वार आपको याद है, ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की मूवी है, उससे पहले केवल आपको जो लगाना है, जो वार आपको याद हो गया। बाजरा आप लोगों को याद ही है, बाजरा हो गया, ये देखिए बाजरा हो गया। अब ऊपर लाइन खींचते हैं, राजी, ये देखिए आपका रागी निकल आया, तो क्या हो गया, ज्वार बाजरा रागी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। तो बेसिकली jowar, bajra and ragi are the important millets grown India. Question इस पे बहुत ज्यादा इस पे बनता है, ध्यान दीजिए इस लाइन पे। Though these are known as coarse grain, question पूछा जा सकता है which grains are known as coarse grain. Jowar bajra जी याद रखिए, ज्वार बाजरा जी यानी ज्वार बाजरा एंड रागी। चलिए इनको कोर्स ग्रेन बोलते हैं and they have very high nutritional value. Reason क्या है, इसमें केमिकल पेस्टिसाइड का बिल्कुल भी यूज नहीं होता, फर्टिलाइजर की भी जरूरत नहीं पड़ती मिलेट्स को ग्रो करने में, और ये इंद्र देवता की कृपा पे ग्रो हो जाता है मिलेट्स, ज्वार, बाजरा एंड रागी। आइए देखते हैं। हम्म, अब देखिए सबसे पहले रागी के बारे में क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट आ सकता है, ध्यान से समझते हैं इसे, है ना। चलिए देखते हैं क्या है रागी पे। For example, ragi is very rich in iron, calcium, other micronutrients and roughage. अब आप लोग कहेंगे सर ये कैसे याद करूं, इसको लर्न करने की बहुत ही आसान ट्रिक है, इसको हम लोग ऐसे लर्न कर सकते हैं। देखिए इसको हम ऐसे लर्न सक-, लर्न कर सकते हैं कि आ, ये जो रागी है किन किन, ये कैसे बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, कैसे, देखिए इसे फास्ट देखते हैं। Iron, iron man, iron man कल, आयरन मैन कल मीनू, आयरन मैन कल मीनू को rough, R O U G H, rough copy, iron man कल मीनू को रफ कॉपी देगा। अब इसे जो अननेसेसरी वर्ड्स हैं हटा देते हैं, आयरन रहने देते हैं, मैन हटा देते हैं, मैन हटा दिया, राइट, को हटा दिया, रफ रहने देते हैं, कॉपी हटा दिया, देगा हटा दिया। अब देखिए आयरन, आयरन का आयरन हो गया, कैल से कैल्शियम हो गया, एम आई से माइक्रो हो गया, एन यू से मीनू माइक्रो न्यूट्रिएंट हो गया, रफ से रफेज हो गया। इस तरीके से हम इसे याद कर सकते हैं। आयरन मैन कल मीनू को रफ कॉपी देगा। अगर आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा, आप लोग वीडियो को पॉज करके भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये हो गया कि आ, रागी किन किन, ragi iron, calcium, other micronutrients, roughage में रिच है। चलिए अब हम देखते हैं कि रागी, जैसे मैंने बोला कि जो मिलेट्स होते हैं यानी ज्वार, बाजरा, रागी, ये रेनफेड क्रॉप होती है और इनको पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, केमिकल फर्टिलाइजर की कोई भी जरूरत नहीं पड़ती, तो ये बिल्कुल नेचुरल होते हैं। हालांकि हम में से ज़्यादातर को इनका टेस्ट अच्छा नहीं लगता, बट ये बहुत ही न्यूट्रिशियस होते हैं। मैं तो बोलूँगा आप लोग भी इसे घर पे बनवाएं और खाएं, ये बहुत हेल्दी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Ragi is a crop of dry region and grows well on red, black, sandy, loamy and shallow black soil. अब आप लोग कहोगे अरे सर कैसे याद होगा ये इतनी ढेर सारी सॉइल का नाम। बहुत इजी है, चिंता मत करिए। आइए देखते हैं ट्रिक, इसकी ट्रिक क्या है। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। इसकी ट्रिक है, ध्यान से देखिए आप लोग, इसकी ट्रिक है, ध्यान से देखिए आप लोग, सैंडी, Sandy lo, sandy lo a my shirt, shirt of, shirt of red black, red black and shallow black colour. देखिए बड़ा सिंपल, आसानी से याद हो जाएगा। कैसे देखिए, सैंडी, हम सब, हम, हम आप में से कोई एक सैंडी हो सकता है। Sandy lo, L O lo a my, गैर जरूरी वर्ड हटा देते हैं पहले, शर्ट हटा दो, ऑफ हटा दो, ठीक है, बाकी सारा काम का है। सैंडी मीन्स सैंडी सॉइल हो गया, L O A M Y loamy, sandy loamy. उसके बाद हमारा क्या हो गया, sandy loamy, red black and shallow black soil. Low learn हो गया इजीली, राइट। तो इसका ट्रिक क्या हुआ, sandy lo a my shirt of red black and shallow black colour, इस ट्रिक से लर्न हो गया। I hope आप लोगों को मजा आ रहा है। चलिए अगला हम देखते हैं कि मेजर रागी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन-कौन से हैं इंडिया के। ये भी थोड़ा सा आप अजीब सा है बट हेल्प करेगा आप लोगों को। आइए देखते हैं ये ट्रिक क्या है, मेजर रागी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स को हम कैसे लर्न कर सकते हैं। इसको, इसमें ना हम लोग हिमा और अरुण की मदद लेंगे। देखिए आप लोग, हिमा, इसका हम लोग देखते हैं, लिखने में टाइम लग जाएगा, मैं आप लोगों को वैसे ही समझा दूं क्या, आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। इसका हो जाएगा हिमा, देखिए हिमाचल को हमने बना दिया हिमा, हिमा अरुण, लिख ही देता हूं ज्यादा सही रहेगा। देखिए आप लोग बाद में इसे नोट कर लेंगे। हिमा अरुण, हिमा अरुण ने, हिमा अरुण ने काटा, हिमा अरुण ने काटा यूके झांसी, झांसी के मैप को। एक्चुअली हिमा और अरुण ने क्या किया, यूके यानी उत्तराखंड, झांसी यानी सिक्किम एंड झारखंड के मैप को काट दिया। तो गैर जरूरी वर्ड्स कौन कौन से हैं, हिमा अरुण ने है, इसको हटा दो, मैप को, और ये ने, आ, हिमा अरुण ने काटा यूके झांसी के, ये भी के हटा दो, तो क्या हो गया, हिमा मीन्स हिमाचल प्रदेश हो गया, अरुण मीन्स अरुणाचल प्रदेश हो गया, काटा मीन्स ये क्या हो गया अपना, टी मीन्स तमिलनाडु हुआ, के ए मीन्स कर्नाटका हो गया, के ए के ए ये देखो कर्नाटका हो गया। लेकिन इसमें याद रखिए काटा, काटा को वन और टू लिख लीजिए, काटा को वन, का को वन और टा को टू, है ना, क्योंकि ये क्या हो गए, कर्नाटका और तमिलनाडु लीडिंग प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर्स हैं रागी के। तो जो भी लीडिंग प्रोड्यूसर्स होते हैं, इसलिए हम इन सब सारी ट्रिक्स में उनको वन और टू लिख देते हैं, क्योंकि टू मेजर लीडिंग या टू मेजर या लीडिंग प्रोड्यूसर पूछा जा सकता है। तो क्या ट्रिक बनी हमारी, हिमा अरुण ने काटा यूके झांसी के मैप को, यूके और झांसी के मैप को काट दिया। झा means Jharkhand, C means Sikkim, right. चलिए क्लियर हो गया। एक चीज आप लोग देख लीजिए, ये रागी की सीड है। रागी हम आ, बहुत कम ही हम लोग यूज करते हैं, जो लोग अवेयर हैं, जानकार हैं। रागी आप लोगों ने देखा आयरन, कैल्शियम, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है ना, और रफेज में रिच होता है। तो रागी आ, विंटर में, विंटर के सीजन में हम रागी को मिक्स कर सकते हैं अपने वीट वगैरह में चपाती बनाने के लिए, और ये अपना रागी की क्रॉप होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Next slide talks about millets में हमारा रागी हो गया। दूसरा हमारा आता है मिलेट्स में ज्वार। आप लोग जानते हैं, हम लोगों ने देखा कि मिलेट्स में तीन क्रॉप होती है, ज्वार, बाजरा, रागी। तो रागी तो हमारा हो गया, अब ज्वार देखते हैं। पहला हम लोगों ने देखा कि सबसे ज्यादा राइस खाई जाती है हमारे यहाँ, उसके बाद वीट, उसके बाद ज्वार। आइए देखते हैं jowar. Jowar is the third most, ये आ सकता है एग्जाम में, third most important food crop with respect to area and production, यानी बहुत बड़े एरिया पे इसकी खेती की जाती है और खूब, यानी सबसे ज्यादा राइस, वीट, फिर ज्वार। तो दूसरा क्या है, ये एक रेन फेड क्रॉप होती है, मॉइस्ट एरिया में ग्रो करती है और इनको हार्डली नीड्स इरिगेशन। जैसे हम लोगों ने, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं दोस्तों, आप लोग याद रखिए, ये जो हमारा मिलेट, मिलेट में ज्वार बाजरा जी, यानी ज्वार बाजरा रागी जो है, इरिगेशन की बहुत कम जरूरत, मतलब रेन फेड क्रॉप होती है और केमिकल इनपुट तो लगता ही नहीं है ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं तीसरा, तीसरा पॉइंट क्या है, मेजर ज्वार प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन कौन से हमारे, महाराष्ट्र है, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश। इसको लर्न करने की बहुत अच्छी ट्रिक है। Mahak is an MP. Mahak आप लोगों में से कोई एक हो सकता है, राइट, या आपके क्लासमेट हो सकती हैं। आइए देखते हैं इसको कैसे लर्न करते हैं। Mahak is an MP, M A H A K, Mahak is an, bracket में डी लिख दीजिएगा, महक इज एन एमपी। अब इसमें से गैर जरूरी वर्ड हम हटा देते हैं, इज को हटा देते हैं, रिक्वायर्ड नहीं है। महक, एम ए से क्या हो गया, महाराष्ट्र।
M A H, right, M A H A, महा क, के से कर्नाटका। तो यहां पे वन और टू लिख दीजिए क्योंकि ये लीडिंग प्रोड्यूसर हो गए ज्वार के। Mahak is an, an, an MP होता है, लेकिन यहाँ पे आंध्र प्रदेश में लाना है इसलिए हमने डी लिखा है। Mahak is an MP, MP means Madhya Pradesh, Mahak is an MP. हमें लर्न हो गया major jowar producing areas in India. चलिए आगे बढ़ते हैं। और ज्वार देख लीजिए, ज्वार का सीड ऐसे दिखता है, ये ज्वार का ग्रेन ऐसे दिखता है, आप लोग ध्यान से देख लीजिए। ज्वार देखिए, इसको हम लोग इधर कर लेते हैं। एंड ज्वार, ज्वार देखिए, ये ज्वार का ये फ्लावरिंग हो रही है। उसके बाद ज्वार ऐसे दिखता है, आप लोग देख सकते हैं, फूड एंड फॉडर के काम में आती है। और ये देखो राइपनिंग हो रहा है ज्वार का भुट्टा, राइट। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड टॉक्स अबाउट बाजरा। हम लोगों ने पढ़ा था ना ज्वार बाजरा जी, तो अब हम उसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। चलिए इसे समझते हैं। अब आ गया हमारा bajra. Bajra grows well on sandy soils and shallow black soil. रागी में आप लोगों को याद है ना, रागी में हम लोगों ने एक ट्रिक पढ़ी थी, क्या ट्रिक थी? Sandy low a my shirt of red black and shallow black colour. तो देखिए उसी में आ गया, सैंडी आ गया और शैलो ब्लैक कलर आ गया। तो बाजरा के लिए याद रखिए। और वैसे भी हम लोगों ने देखा था, क्या देखा था? बाजरा, बाजरा से ही हम लोगों ने, बाजरा से ही हम लोगों ने रागी निकाला था। तो रागी की वो जो रागी का आधा इसमें है रा, बाजरा का रा, तो वो कैरेक्टरिस्टिक तो मिलनी चाहिए ना। सैंडी सॉइल है, शैलो ब्लैक सॉइल, उससे आप लोग निकाल सकते हैं। चलिए ठीक है, अब हम देखते हैं दूसरा मेजर बाजरा प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन कौन से हैं। राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा। इसको भी लर्न करने की एक बहुत अच्छी ट्रिक है, वो ट्रिक है राजू गुमा हरियाणा में, means Raju is lost in Haryana, Raju Haryana में खो गया। आइए देखते हैं, राजू, ध्यान दीजिए आप लोग, राजू गुमा, गुमा मीन्स लॉस्ट, राजू गुमा हरियाणा में, हरियाणा में। गैर जरूरी टर्म क्या है? में, में को काट दो। राजू गुमा हरियाणा में, तो आर ए से राजस्थान। अब देखिए राजस्थान और उत्तर प्रदेश लीडिंग प्रोड्यूसर है। दोस्तों आप लोग प्लीज ध्यान दीजिए ताकि इस ट्रिक में कोई कंफ्यूजन ना हो। वन और टू पहले ही लिख दीजिए, है ना, थोड़ा सा अटेंशन दे दीजिए, वन और टू कौन है, क्यों लीडिंग प्रोड्यूसर आ सकता है वन मार्कर में, है ना। राजू गुमा, गु, गु मीन्स गुजरात, मा मीन्स महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, राजू गुमा हरियाणा में, तो हरियाणा हो गया अपना। और हम इसे देखिए बाजरा, बाजरा का प्लांट ऐसा होता है, ये देखिए बालें राइपनिंग हो रही हैं, राइप होकर के ऐसा दिखता है, और है हमारा बाजरा का ग्रेन। I hope आप लोगों को मजा आया और समझ में आया।
दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं ये सेशन कैसा लगा। आ, बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.